अब आपको डरना नहीं है, डराना नहीं है, इन्होंने हमारे ओफिस पे धमका कर, ओफिस को तोड़ कर, हमें चैलेंज दिया है, चैलेंज क्या है, गुजरात के चुनाव में मैं आपको बता रहा हूं, हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं, जो हमने कहा, और लिखके ले लो कॉंग्रेस पार्टी कि जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और बीजेपी को गुजरात में जैसे हमने अयोधिया में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं कौन हराएगा हमारे लीडर हराएंगे हमारे बबर्शे टाइगर हराएंगे अयोधिया का इंटरनाशनल एरपोर्ट बना बड़ा एरपोर्ट जमीन किसकी गई अयोधिया के किसानों की जमीन गई आज तक उनको सही मुआफ़जा नहीं मिला और तीसरी बात इन्होंने बताई मुझे तीसरी बात राहूल जी अयोधिया की जनता को बहुत गुसा आया जब उन्होंने देखा कि राम मंदिर के इनॉगुरेशन में अयोधिया का एक भी व्यक्ति नहीं था ये कारण थे मगर मैं आपको ये काहनी क्यों बता रहा हूँ क्योंकि जो मुवमेंट अडवानी जी ने चालू की थी उस मुवमेंट को जो जिसका सेंटर अयोधिया था उस मुवमेंट को इंडिया गडवन्दन ने अयोधिया में हरा दिया है और पार्लमेंट में मैं सोच रहा था कि उन्होंने राम मंदिर का इनागुरेशन किया और राम मंदिर के इनागुरेशन में अदानी जी दिग गए अंबानी जी दिग गए मगर गरीब व्यक्ति वहाँ कोई नहीं दिखा आपने देखा होगा टीवी भी देखा आपने